Hello Friends, कैसे हो आप सभी लोग? I hope कि आप सभी बढ़े होगे और आपकी प्रिपरेशन बहुत अच्छी चल रही होगी ठीक है तो और जो भी Modern History की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर जो भी Modern History पढ़ना चाते हैं वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे बेसिकली आपको हमारे इस चैनल पर GS का पूरा कॉंटेंट मिलेगा जिसमें हम Polity, Modern History, Economics ठीक है? उस हर एक सब्जक्क के बारे में जो भी GS में हमारे Question Paper आता है जो भी चीजे रहती हैं वो सारी चीजे आपको इस चैनल पर मिल जाएंगी तो जो भी अपनी GS प्रेपरेशन स्टार्ट करना चाते हैं कोई भी Competition exam दे रहे हैं कोई भी UPC exam दे रहे हैं चाहिए वो NDA हो, CDS हो, CAPFIS को भी भी हो ठीक है और वो प्रेपरेशन करना चाते हैं वो आप इस चैनल को सब्स्ट्राइब कर लीजे अपने दोसों साथ शेयर कर लीजे और एक request गाईज उन लोगों के साथ जरूर शेयर करेगा जो लोग online and offline platform support नहीं कर पाते हैं बच्चे और वो पढ़ना चाते हैं, preparation करना चाते हैं ठीक है, ये request है मेरे आप से आप मदद करिए हमारी ठीक है अब गाईस देखो, इस वीडियो में हम बहुत सारी चीजों के बारे में जानेंगे, ठीक है बहुत सारे questions ऐसे आएंगे, बहुत सारे ऐसे concepts हैं, जिनके बारे में मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, कि फरुक्सियार की death कैसे हुई, फरुक्सियार के बाद राजा कौन बना, ठीक है, दस्तक concept क्या है, कर ठीक है 156 त्रेड प्रैवेट यानी की company trade और प्राइवेट ट्रेड क्या है, जो फरुक्सियार का जिस ज्क्टर ने इलाज किया था, उसका नाम क्या है, ठीक है फरुक्सियार की मृत्टिव हुई कैसे और कौन-कौन से राजा है उन राजाओं को किस ने राजा बनाया उन हर एक सवाल का जवाब हम इस वीडियो में जानेंगे और सीखेंगे अब मैं आगे शुरू करता हूँ देखो मैंने कुछ चीज़ रिवीजन कर लेते हैं मैंने कुछ चीज़ आपको बताई थी फरुक्सियार को राजा किस ने बनाया था सेयद ब्रदर्स ने और सेयद ब्रदर्स का जो टाइम पिरिड़ था वो था 1713 से लेके 1720 तक अब सेयद ब्रदर्स को किंग मेकर्स क्यों कहा जाता है इस चीज़ का आगे पता चल जाएगा कि इनको किंग मेकर्स क्यों कहा जाता तो जैसा कि आपको पता है कि फर्षयार ने बहुत कुछ, मतलब, Britishers को ये लिए एक फर्मान इशू किया था, कि उसने ब्रिटिश और कम चारों तर लिजडार का, ये सब चीजे मैंने आपको बता दी थी और कलकट्पा को कवर करने का, चारो तरफ दीवार खड़ी करने का भी उस में उस लेटर में मैंशन था कि आप अपने कलकत्ता या आसपा जो चारो तरफ दीवार खड़ी कर सकते हो और उन सब चीजों की वज़े से बिटिशस ने अपनी आर्मी खटी कर ली और इस देश को अपना गुलाम बना लिया यह स यह सी कम भी कर दिया था यह से बॉंबे में और इधर मदराव में टेस काफी कम कर दिया तो और बेंगॉल में तो टैक्मस फ्री कर दिया था किwright अब जब ब्रिटिश ट्रेप कर सकते हैं इंडिया में तो फरुक्सियार景 उनके लिए एक concept of दस्तक लेकर आया, उस दस्तक में क्या था? वो एक तरह का identity card था तीक उस card का मतलब ये था कि जैसे कि आप देखते हो, आप कहीं घूमने जाते हो, किसी एक state से दूसरे state, तीक या किसी highway बगरा पर, तो आप वहाँ पर toll tax देखते होगे कि आप वहाँ पर उस road को इस्तिमाल करने का या एक राज़ी से दूसरे राज़ी में जब आप जाते होगे चीजों को इस्तिमाल करना, वहाँ व्यापार करना या जिसे कोई भी गाड़ी जाती होगे, माल आप भेजते हो एक देश से दूसरे देश या फिर एक स्टेट सा दूसरे स्टेट, तो आपको कुछ नहीं कुछ टोल टैक्स है, कोई नहीं कोई ट्रेड करते हुए, आपको चीजे गवर्मेंट को देनी पड़ती है, ठीक है, लेकिन उनी सब चीजों को, Britishers को भी वो सारी चीज़े देनी पड़ती थी लेकिन उस letter को उस फर्वान को issue करने के बाद फरुक सियार ने concept of dastak लेकर आए वो card लेकर आए उस card का मतलब यह था कि Britishers trading करते हैं इंडिया में और वो कहीं पर भी किसी भी trading कर सकते हैं और वो कहीं भी कोई भी business करते हैं कहीं भी अपने vehicles भेशते हैं कहीं पर भी कोई trading करते हैं तो वहाँ पर उनको free pass मिलेगा free entry मिलेगी बस उनको क्या करना है वो एक card है जो दस्तक नाम से card फरुक्षियार ने issue किया था उस दस्तक card को वहाँ के लोगों को दिखाना है बस इतना सथा concept of 10 तक अब दूसरा concept यहाँ पर यह कि मैंने देखो यह सारी चीज़े मैं आपको एक पर concept बता रहा हूँ कि यह क्या चीज़े हैं उसके बद मैं connect कर दूँगा अब मैंने दूसरा concept यहाँ पर यह बता रहा हूँ कि देखो दो तरह का trade होता है एक होता है company trade दूसरा होता है private trade ठीक है और मैंने आपको यह भी बताया था कि East India Company हमारे भारत देश में 1600 में आ चुकी थी ठीक है और वो आराम से trading कर रही थी अब company की trade का मतलब क्या है company trade का मतलब यह है कि suppose जो East India Company आई थी इंडिया में अपना जो trading करने के according आई थी ठीक है और अगर वो company अपने कोई भी माल को यह ऐसे इंडिया से ब्रिटेन अगर ट्रेडिंग कर रही है तो अपने इंडिया से अगर वो East India Company अपने इंडिया से कोई भी ऐसी चीज सप्लाई कर रही ब्रिटेन की तरफ ठीक है तो उसको तो हम कह देंगे company trade कि एक company है जो East India Company है जो trading के लिए आई हुई है और वो अपने अपने भारत देश से अपने ब्रिटेन देश के साथ trading कर रही है यहां का अपने से कोई ऐसा इंसान कोई ऐसा British नागरे ठीक है जो कि यहां से सामान चोरी करके सामान चोरी करके या गलत तरीके से जो East India Company उससे वैरिफाइड नहीं होकर ठीक है गलत तरीके से यहां का सामान बहां ले जाकर बेचता है अपने ब्रिटेन में जाकर बेचता है यहां से सप्लाई करता है चोरी चकारी करके ठीक है तो अगर वो प्राइवेटली बिना किसी East India Company की वैरिफाइड की बिना अगर वो ऐसे काम कर रहा है तो वो कहीं न कहीं प्राइवेट ट्रेड हुआ और वो चीज गलत भी है ठीक है तो यह फरका है कंपनी ट्रेड और प्राइवेट ट्रेड में कि अगर कोई गलत तरीके से चोरी चकारी करके कोई भी ब्रिटेश नागरी इंडिया का सामान अपने ब्रिटेड में भीज रहा है और फिर वो उस चीज की ट्रेडिंग कर रहा है तो वो एक प्राइवेट ट्रेड हो गई और अगर इस इंडिया कंपनी जो ट्रेडिंग के लिए रजिस्टर होके मतला भी फिर रजिस्टरी या फिर जो मुगल के राजा है उनकी नजर में चीज़ें होके वेरिफाइ होके और फिर यहां का सामान ब्रिटेड में जा रहा है तो उसको कंपनी ट्रेड कहते है लेकिन लेकिन ऐसा था कि 95% लोग ऐसे थे ब्रिटिशर्स में जो की लोग प्राइवेट ट्रेड करते थे ठीक है प्राइवेट ट्रेड करते थे अब मैंने आपको बताया था दस्तक दस्तक कार्ड और वो दस्तक कार्ड न वो सिर्फ उन लोगों के लिए वैलेट था जो East India Company के लोग ट्रेड करते थे, ठीक है, अगर कोई private trade कर रहा है, तो उसके लिए वो दस्तक कार्ड वर्क नहीं करेगा, ठीक है, तो वो दस्तक कार्ड सिर्फ उन लोगों के लिए था, जो East India Company की तरह, ठीक है, EIC, East India Company की तरह, अगर ट्रेडिंग कर रहा है, चाहे India to Britain, चाह तो वो इल्लीगल है, यह हो गया, दस्तक कार्ड का रूल, कि वो कहां पर acceptable है, कहां पर नहीं है, किसके लिए acceptable है, किसके लिए नहीं है, ठीक है, तूसरा मैंने आपको यह बताया, कि जो डॉक्टर थे, जो फरुक्सियार का इलाज कराने आये थे, उन डॉक्टर का नाम था अपने देश को गुलाम बनाने के लिए, ठीक है, अब तीसरी बात यहां पर यह होई, कि फरुक्सियार को काफी टाइम बात यह एह एहसास हुआ, यह रेलाइज हुआ उसको, कि मैं एक पपिट किंग हूँ, यानि कि सिर्फ एक नाम का राजा हूँ, लेकिन जो इस एम्प धिलाइज वे तो उनको इंचीज बहुत बुरी लगी और उनको चुबने लगी, तो फिरुक्सियार ने क्या किया, फिरुक्सियार ने एक प्लैन बनाया, क्या प्लैन था, उस प्लैन में था, कि उसलिख के इस यह इस ईचारों, नहीं चलना चाहता, तो उसके लिए उन्होंने क्या इप्लान मनाया, क्या इलाज निकाला, क्या सोलूशन निकाला, वो सोलूशन था, कि वो फरुक्सियार ने सोचा, कि हम इन सहियाद ब्रदस को मरवा देते हैं, लेकिन उससे पहले, मैं आपके लिए एक डाउट क्लियर कर तो उससे खुश होकर खुश होकर फरुक्स यार ने लेटर इशू किया था यह चीज मैंने आपको बताई थी तो अब एक नहीं पर मैं आपको एक जारो तरफ दीबार खड़ी कर लो ठीक है आप फ्री ट्रेडिंग करो यह चीज फरुक्स यार के नाम पर मैंने आपको पावर किसके पास थी सायद ब्रदस के पास जो की वजीर थे मीर वक्षी थे ठीक है वो लोग उस एंपायर को चला रहे थे तो हमें फरुक्स यार के पास फिर पावर कहां से आगी तो इसका डाउट मैं आपको यह क्लिर कर देता हूँ देखो अपने देश में भी अगर आ मतलब काम तो प्राइम मिनिस्टर करेंगे लेकिन उसका नाम करण को यह प्रदान मतलब राष्ट पती के नाम से यह चीज निकली है तो उसका रेप्रेजेंटेशन प्रेसिडेंट कर रहे हैं लेकिन काम प्राइम मिनिस्टर कर रहे हैं तो सेम उसी तरह से कि नाम तो फरु भगती वो लोग दोनों मिलके यह चाते थे कि ठीक है अगर हम Britishers की मदद करेंगे तो उसके बदले में Britishers हमें पैसा देंगे क्योंकि obviously मुगल एंपायर काफी ज़्यादा कमजोर पड़ चुका था ठीक है तो उन दोनों के यानि कि सेयद ब्रदर्स और फरुक्षियार दोनों के मनमें यह चीज आई कि ठीक है इस चीज को लेकर हम Britishers को कुछ अच्छी चीज़े देते हैं उसके बदले में Britishers हमें पैसा भी देंगे हमारे पास पैसा भी आएगा तो इस लालच में भी उन दोनों के concern के साथ यह चीज़े इशू हुई थी तो सिर्फ फरुक्षियार ने अगर यह लेटर इशू किया है तो ऐसा नहीं है दोनों का यानि सेयद ब्रदर्स की वी उसमें हाँ थी concern था ठीक है अब मैं आपको क्या बता रहा था कि जब फरुक्षियार को यह पता चला यह realize हुआ कि मैं एक puppet king और मैं एक puppet king बनकर नहीं रहना चाहता तो उन्होंने सेयद ब्रदर्स को मरवाने की सोची और ये बात सेयद ब्रदर्स को पता चल चुकी थी फरुक्षियार ने सेयद ब्रदर्स को मरवाने के लिए plan बनाया लेकिन ये बात सेयद ब्रदर्स को पता चल गई थी अब क्या हुआ सेयद ब्रदर्स गए कहां गए सेयद ब्रदर्स गए किसके पास contact किया उन्होंने मराठाज से मराठाज में एक पेशवा थे बाला जी विशुनात और ये बाला जी विशुनात पेशवा थे मराठाज में इन्हों ने इनसे बातचीत करी और सेयद ब्रदस ने उनसे बाला जी विशुनात से कहा कि हमने आपको मुगल एम्पायर में डेकन एरिया दिया था जिसकी हमने चौथ हो सरदेश मुखी आपको दी ती तो बाला जी ने का जी बिल्कुल ठीक है दी थी तो सेयद ब्रदस ने का कि हमने चो एरिया दिया था उस एरिया को हम बढ़ा सकते हैं मतलब आपको जादा जमीन दे सकते हैं मुगल एमपार में मतलब जादा सर्देश मुक्य और चौथ दिल वा सकता हूं मैं आपको, तो विशुनात जी ने कहा भई कैसे उसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, तो सैयद ब्रदस ने कहा कि आपको अगर जादा एरिया चाहिए, जादा सर्देश मुक्य और चौथ चाहिए तो आपको फरुक्षियार को मारना होगा ठीक है तो सयद ब्रतस ने बाला जी विश्यवनाथFreakनाद से डील करी कि हम आपको ज़्यादा चाओधर सरदेश मुकी देंगे जादा एरिया देंगे मुगल एंपायर में उसके बदले आपको फरुक्षियार को मारना होगा और बाला बाला जी विश्वनाथ जो थे उन्होंने ये चैलेंग या इफियो जो डील थी वो एक्सेप्ट करी और बाला जी ने फरुक्षियार को 1719 में मार दिया इस तरह से फरुक्षियार की death हुई तो फरुक्षियार को मारा गया है किसके दौरा बाला जी विश्वनाथ की दौरा सेयद ब्रदरस ने ये डील करी ती मराठास के एक पेश्वा थे बाला जी विश्वनाथ के साथ तो 1719 में फरुक्षियार की death हुई चूकी थी और सेयद ब्रदरस तुमें आपको बताए ना क कि फरुक्सियार के जो टाइम प्रिड़ है वो 1713 से लेके 1719 तक का रहा अब इसके आगे कहानी क्या है after that आपको पता है कि फिर वाई वो जो मराठास सा डील हुई थी तो उसका मतलब कि साइद ब्रदर्स ने उनके लिए वो जो चौथ हो सरदेश मुखी है या फिर जो डेकन ही रही है वो बढ़ा दिया यानि कि जगे जादा दे दी तो यह सब चीज़ें रिप्रेजेंट कर रही थी कि मराठास का राइज कैसे हो रहता है मतलब मराठास राइज कैसे कर रहते हैं मराठास अपने मुगल एमपायर पे कैसे कबजा बना रहते हैं दीरे दीरे िधिर कि 17 hy galgie मैं रफी उद्द्वराजद दिर्फिया की एक letter करते एक फरुमान इंशिक कर दिया चैकर आप गढ़ किसे राजा की बाद करता कि रफी उद्द्वराजब उगया फिरे नियुद औ्र भी इसipper पर चैस healthy हो हो गयाר इसके बाद करता है कि मला सोरी मैं गर किसी राजा की बात करता हूं कि रफी-उदर राजब ऑगे और फिर फरुक्सियार हो गए इसके बाद के जो भी राजब गया इससारे के सारे पपिट केंट थे तो अगर विजापूर करनाटका हैदराबाद और खांदेश यह जगह भी चौथ सर्देश मुखी इन जगों पर भी चौथ सर्देश मुखी मराथास को देना स्टार्ट कर दिया ठीके और इसमें भी दखो सयद ब्रदस का कंसर्ण था और उसके बाद एक फर्मान इशू कर गए तो उसके बाद रफियुद्धर राजत की भी 1719 में ही मौत होगी 1719 में राजा बने थे और 1719 में ही इनकी डैथ हो गई और इनकी डैथ होई थी किसकी वज़े से टीवर क्लोस इनकी टीवी की वज़े से टीवी एक बीमारी उसकी वज़े से इनकी 1719 में ही डैथ हो गई तो यह मैंने आपको बताया था यह डेकन एरिया था जो पहले दिया गया था जहांदर शाक की डियूरेशन में जो कि सेयद ब्रदस ने दिया था और इसी एरिया को बढ़ाने के जो बींद्रिया को बढ़ाया होगा हो यह थास को देने के लिए इस की हिस्से को तो रफी उद द्राजत की 1719 में मौत हो गई है अब इसके बाद क्या हुआ रफी उद्द को भी सराजात राज़त को भी सअधे ब्राजा ने राजा बनाया था और ora Đो लए सईवजी ब्राद facto को आधा था लेकिन अवह चलिए ना उतरा स्थिवंग संत्रूरह और मेंज़र के इसे कहा जा जाकला धा है कि रफी उद्दौला दो-तीन महीने चेर पर रहे, और दो-तीन महीने ही रहे, उसके अधन की death हो गए थी, लेकिन उस दो-तीन महीने में भी रफी उद्दौला क्या हुआ, उस टाइम पिरिड में, दो-तीन महीने के टाइम पिरिड में ही, वो अपने आपको टाइटल दे दिया, एक नाम दे दिया और वो नाम क्या था साजहां टू, साजहां टू करके एक नाम खुद को दे दिया और टाइटल दे दिया, लोग हसने लगे, लोग बोले पागल होके का अपना comparison साजहां से कर रहा है, तो ये सारी चीजें होई कि रफी उद्दौला भी साजहां टू का उन् ठीक है, तो रफी उद्दौला की भी जब दो तीन महीने बाद 1719 में ही डैथ हो गई, उसके बाद जो राजा वने वो वने मुहमद शाह रंगीला, मुहमद शाह रंगीला का जो टाइम पिरिड़ था वो 1719 से लेके 1748, यहां गलत लिग गया गाइस, 1748 तक राई, ये ही बनाए गए थे, किसके द्वारा, सेयद ब्रदर्स के द्वारा, तो सेयद ब्रदर्स का आप यहां पर देखो, कितना एहम रोल है, ये किंग मेकर क्यों कहलाएगे, इन्होंने अभी तक चार राजा बना चुके थे, जहांदर शाह, रफी उद्दौला, और अब मुहमद शाह, मुहमद शाह, रंगीला, ठीक है, तो चार राजा बना चुके थे, सेयद ब्रदर्स, देखो आप, ठीक है, तो अब आप यह देखो, कि जितना, जो औरंज जेब से बरबादी शुरू ही थी, मुगल एमपायर की, और अभी तक जितनी बरबादी और होनी थी, या फि ठीक है, तो उन सब चीजों को भी खतम करने के लिए, हमारे यह, मुहमद शाह, रंगीला बचे थे, और इनके टाइम पिरिड में भी, मुगल एमपायर में जो चीज़े बची थी, वो भी खतम होती कि, अटैक होते रहे, बहुत सारी चोरियां होती रहे, बहुत सारी चीज हो, तो उन सब चीजों के पीछे का रीजन है, कि ये बहादुर शावन के बाद, बहादुर शावन के बाद, जो भी राजा थे, वो सारे के सारे पपिट किंग थे, ध्यान रखना, कि बहादुर शावन, ये हो, मुगल एमपायर के वरबादी और क्यों होती गई, या इतनी कहीं, फुल आयाश थे, उनको दारू, शराव, यही सब चाहिए था, लड़कियों का डांस चाहिए था, उनको एमपायर से कोई मतलब नहीं था, कोई लेना देना नहीं था, और वो राजा बनाए गए थे, किसके दवारा सेयद ब्रदस के दवारा वजीर बनाया, वजीर ने उनको राजा बनाया, तो आप देखो, उनके पास कहां इतनी बुद्धी थी, कहां इतनी समझती, अंधे थे, वो सिर्फ तारू और शराब में, ठीक है, इस वजए से, और जो कुछ बरबादी बची थी मुगल एमपायर की, वो भी इस मुगमद शाह के टाइम पीरिड में शाजा के बराबर खड़ा गड़ दिया, ठीक है, तो ये पूरी स्टोरी में आपने अभी तक चूबी चीजे पढ़ें, इस पूरी स्टोरी में आपने देखा कि मराठाज का राइज, यानि मराठाज कैसे उंचाईयों तक उठ रहे थे, कैसे मुगल एमपायर पे अप अपना कभजा बना रहे थे, ठीक है, और ये सब चीजे आपने 1748 तक के टाइम पिरिएड में हम चल रहे हैं, और इस टाइम पिरिएड में आपने इस सारी चीजे देखी, और इसकी इस वीडियो के बाद हम अगले वीडियो में बात करेंगे, नादिर शा का अटैक, मुहम कर लेते हैं, मैंने आपको दस्तक किया था, दस्तक किया था, जो कि बिटिशस को ट्रेडिंग करने के लिए आजाद ही दे रहा था, वहाँ पर उनको कोई भी टैक्स नहीं देना, कहीं भी किसी भी रोड पर, कहीं पर भी कुछ भी, ठीक है, एक कंपनी ट्रेड बताया, प् हम आपको मुगल एम्पाय में चौथ सर्देश मुकी और जादा देंगे, उसके बदले में आपको फरुक्षार को मारना होगा, उनकी डैत करी, उनको मार दिया गया, और फरुक्षार के बाद, रफी उद्धाराजत जो की बनाए गए तिक इसके दोरा, सेयद ब्रदस को रफी उद्धाराजत की ट्यूबर क्लोसिस की वज़े से डैत हो गई, लेकिन उससे पहले रफी उद्धाराजत कुछ फर्मान इश्यू कर गए ते मराठास के लिए, जिसमें वो इन जगवा पर सर्देश मुकी और चौथ देते दे गए, ठीक है, उसके बाद रफी उद् रंगीला आए, ठीक है, मुहमद शाह रंगीला का 1719-1748 तक का जो टाइम पीरिड रा, उसके बाद ये भी सेयद ब्रदस के द्वारा राजा बनाए गए थे, ठीक है, तो जो बी और बी चीज जो बरबादी बची थी, जो जो चीजे मुगल एमपायर में और थोड़ी प्लासी, बैटल ओफ जो भी थे, कार्नेटिक वार, हम वो सारी चीजे पढ़ेंगे नेक्स्ट वीडियो में, मिलते हैं तब तक के लिए और आप अपनी प्रिफिशन लगे रहो, और प्लीज गाइस, सब्स्राइब जरूर करते हैं, एक रिक्विस्ट है मेरी आप से, मैं तब अस यह चाहता हूं कि यह वीडियो उन लोगों तक पहुँचें जो पढ़ना चाहते हैं, थैंक यू, हव अगूड डे एंड बावाए